1.3 का question number 3 है हमारे सामने है जिसमें करा है prove that the following are irrational ये जो हमें problems दी गई है first, second, third इन सभी को हमें irrational prove करना है तो same method contradiction method से हिने prove किया जाएगा तो one by one देखते हैं किस तरह से हिने prove किया जाएगा question number third के first से शुरू करते हैं जिसमें हमें one by root two को irrational prove करना है तो simple contradiction method से इसे prove किया जाएगा तो इसमें let कर लेंगे let us assume the contrary that one by root two is rational हम इसका विरोध बिल्कुल opposite assume कर लेंगे कि ये one by root two जो है वो है rational if it is rational अगर ये rational है तो हम इसको इस तरह से लेख सकते है one by root two equals to a by b कोई भी rational number होता है वो किस form में होता है a by b fraction की form में होता है ठीक है तो और a और भी हमारे यहाँ पर क्या है a and b are coprimes ये दोनों numbers के है coprime में जिन का मतलब one के अलावा कोई भी common factor नहीं है ठीक है इस equation को rearrange करें दोसरे मतलब two को इदर लेकि जाएंगे बी को इदर लेकि जाएंगे cross multiply तो ये b को one में multiply करेंगे यहाँसे one में multiply होगा नो manner डिवाइड में तो root 2 equals to b by a ठीक है क्यों जाएगा b by a root 2 equals to b by a और b by a हमारा क्या है fraction की form में है तो यह क्या है rational तो हम कह सकते हैं कि b by a b by a is in the form of p by q यह हमारा किस form में है p by q की form में है then अगर यह p by q की form में है तो then it is rational तो यह क्या होगा rational होगा ठीक है यह तो हो गया rational by a हमारा rational बट हम theorem 1.4 में root 2 को प्रूव कर चुके हैं कि यह क्या हमारा irrational है ठीक है तो but root 2 is irrational root 2 जो है हमारा वो क्या है inal है तो कोई भी rational number irrational number के equal नहीं होता है लेकिन यहां पर क्या आ रहा है equal आ रहा है तो यह क्या है हमारा contradiction मतलब यह विरोधा बास है ठीक है so तो हम कह सकते हैं so this contradiction is horizon because of our incorrect assumption जो भी यह विरोधावास हमें नजर आ रहा है question में कोई rational number irrational number के equal दिखाई दे रहा है हमें यहां लेकिन ऐसा नहीं होता है तो यह जो भी विरोधावास नजर आ रहा है यह किस वज़ेसे हमारे incorrect assumption की वज़ेसे अगर हमने यह assumption जो है हमारा हमने let किया था assume किया था कि 1 by root 2 जो है rational है अगर यह गलत है तो हम कह सकते हैं ठीक है so we conclude that 1 by root 2 अगर rational नहीं है तो 1 by root 2 is irrational ठीक है यह हो गया हमारा first अब तो question number 3 का second आ जाता है जिसमें हमें 7 root 5 को irrational प्रूब करना है तो same method let us assume the contrary that 7 root 5 is rational इसका opposite let कर लेंगे हमकी 7 root 5 क्या है rational है ठीक है अगर यह rational है तो हम इस तरह से लिख सकते है 7 root 5 equals to a by b a by b की form में हो सकता ही ठीक है और a और b हमारे यहां पर क्या होंगे a and b are co prime co prime number वो होते है जिनका hcf 1 होता है या फिर यह कह सकते है कि जिनका common factor सिर्फ 1 होता है 1 के लाबाए इनका कोई भी common factor नहीं होता इसे करेंगे rear range 7 मतलब हम यहां क्या करेंगे root 5 के value निकालेंगे यहां से तो root 5 के value निकालने के लिए 7 को दूजरी तरव लेके जाएंगे 7 यहां पर root 5 के साथ multiply में है तो दर जागे denominator में जाएगा यह ठीक है divide में जाएगा तो root 5 equals to a upon में 7 b ठीक है तो यहां पर हम देख सकते है मतलब हम पहले root 5 को दूजरी rational प्रूव कर चुके है और यह किस form में है a by b मतलब fraction की form में है तो यह क्या होगा rational और यह है irrational तो कोई भी rational number rational number के equal नहीं होता है तो हम कह सकते है कि a upon में 7 b is in the form of of pyq यह किस form में है pyq की form में है then it is rational अगर कोई भी pyq की form में होता है तो वो क्या होता है rational ठीक है but we know that but we know that root 5 is irrational लेकिन हमें पता है हम पहले prove कर चुके है कि root 5 जो होता है वो irrational होता है यह irrational है यह rational है तो कोई भी irrational number rational number के equal नहीं होता है तो यह जो भी contradiction आ रहा है यह किस वज़े से आ रहा है तो हम कह सकते है कि so this contradiction is arisen because of our incorrect assumption यह जो भी contradiction आ रहा है विरोध अबास नजर आ रहा है कि कोई irrational number rational number के equal है तो यह किस वज़े से है क्योंकि हमने यहां पर गलत assumption लिया है 7 root 5 को rational assume किया था हमने तो यह हमने गलत assume किया अगर यह गलत assume किया है तो हम कह सकते है कि 7 root 5 अगर वो गलत था तो यह 7 root 5 क्या होगा 7 root 5 is irrational अब चलते है third part पर third part में कहा रहा है 6 plus root 5 को irrational prove करना है तो same method let us assume the contrary that 6 plus root 5 is rational इसे assume कर लेंगे कि यह क्या है इक rational number अगर यह rational number है तो हम इसे किस तरह से लिख सकते है 6 plus root 5 equals to a by b ठीक है और a और b हमारे क्या है यहाँ पर co prime numbers है जिनका common factor सिर्फ 1 होता है इसे rearrange करेंगे rearrange करने में हम क्या करेंगे root 5 की value निकालेंगे क्योंकि हमें पता है root 5 क्या है irrational number है यह हम prove कर चुके है तो root 5 की value निकालेंगे तो क्या होगा 6 इस तरफ plus में है दूसरी तरफ जाके हो जाएगा minus में तो यह क्यों हो जाएगा root 5 equals to a minus b minus में 6 ठीक है LCM ले लेंगे इस side में LCM लेने पर हमारे equation आएगी root 5 equals to a minus 6 b upon में b ठीक है तो यह आपको किस तरह से दिख रहा है उपर अमलब यह हमें fraction की फॉर्म में दिख रहा है p by q की फॉर्म में और root 5 i rational यह है rational तो हम कह सकते हैं कि a minus 6 b upon में b is in the form of p by q यह किस फॉर्म में है p by q में अगर यह p by q की फॉर्म में है तो then it is rational तो यह क्या हो जाएगा rational यह rational हो गया लेकिन we know that root 5 is irrational but we know that root 5 is irrational हमें पता है कि root 5 जो है वो irrational होता है यह rational है यह irrational तो कोई भी irrational number rational के equal नहीं होता है so this contradiction जो भी यह विरोधावास आ रहा है हमारी equation में यह किस वज़े से आ रहा है so this contradiction is arisen because of our incorrect assumption यह जो भी रोधावास हमें नजर आ रहा है यह किस वज़े से है क्योंकि हमने जो आजियोम किया था वो गलत इजयोम किया था कि 6 प्लस रूट 5 जो है वो rational है यह हमने गलत आजियोम किया था अगर यह हमने गलत आजियोम किया था तो हम conclusion में क्या कह सकते हैं कि 6 plus root 5 so we conclude that 6 plus root 5 is irrational यह हो जाता हमारा question number 3rd complete झाल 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 झाल